Good morning childrens. Today we will start the chapter number 11, water. We will learn about the water. In this chapter we learn about the all about water. Second, sources of water. Third, properties of water and fourth, save water. इन चारों चीज़ों चीज़ों के बारे में आज हम लोग इस चैप्टर में पढ़ेंगे। Okay, now let's begin. Teacher says, students, what do you do after you come back from the playground? आप लोग प्लेग्राउंड से वापस आने के बाद क्या करते हो? Anu says, I feel thirsty so I drink plenty of water. Playground से आने के बाद हम लोग प्यास, uh, हम लोग को प्यास लगती है सो हम लोग पानी पीते हैं। Then teacher says, you are right, water is the only thing which can satisfy our thirst. Water ही ऐसी चीज़ है जो हम लोग को सेटिस्फाई कर सकती है, क्योंकि जब हम लोग को प्यास लगती है तो हम लोग क्या करते हैं, पानी पीते हैं। Okay, let us learn more about water in this lesson. आज हम लोग वाटर के बारे में ही पढ़ेंगे इस लेसन में। There are, there are a figure. देखिए यहाँ पर एक आपको फिगर दिया हुआ है जहाँ पर ये दिखा है ब्लू कलर, जहाँ पर जितना भी ब्लू कलर से दिखाया गया है वहाँ पर इतना 70.8% आपका क्या होता है, वाटर होता है। हमारे अर्थ में 70% वाटर होता है और 30% नियर अबाउट हमारी अर्थ लैंड होती है। ओके, तो जितना भी ब्लू सरफेस आपको दिख रहा है तो दैट इज़ ओनली वाटर, ये केवल वाटर है। हमारी जो पृथ्वी है वो केवल वाटर से घिरी हुई है, इसलिए हम लोग, अ, इसलिए हम लोग अर्थ को हम लोग ब्लू प्लेनेट भी कहते हैं। ओके, 70.8% वाटर होता है और 29.2% हमारी लैंड होती है। Okay, now all about water. अब हम लोग वाटर के बारे में पढ़ेंगे। More than three upon fourth of the earth surface is covered by water. हमारा जो अधिकतर जो एरिया है अर्थ का, कम से कम थ्री अपॉन फोर परसेंट जो एरिया हमारा कवर है लैंड से, वो हमारा वाटर से घिरा हुआ है। Okay, human beings, plants and animals all needs water to live. हमारे जो ह्यूमन बींग्स हैं, इंसान, प्लांट्स, एनिमल, सबको क्या होती है, जीवित रहने के लिए पानी की ज़रूरत होती है। एवरीबडी नो कि human beings, plants and animals all need water to live. हम लोग जीवित रहने के लिए पानी पीते हैं। Water is used for many purpose like washing, cleaning, cooking, putting out fires and most importantly for drinking. आपको पता है कि वाटर से हम लोग बहुत से काम करते हैं, जैसे कि आप लोग कपड़े धोते हो, वॉशिंग करते हो, क्लीनिंग करते हो, घर साफ करते हो, उसमें भी आपकी वाटर की ज़रूरत होती है। कुकिंग करती हैं, आपकी मम्मी कुकिंग करती है ना, तो उसमें भी आप खाना बनाते हो तो क्या करते हो, <coughs> उसमें भी पानी की ज़रूरत पड़ती है। Putting out fires and most importantly for drinking. Put और आग को बुझाने के लिए भी हम लोग को पानी की ज़रूरत पड़ती है। और अधिकतर क्या होता है, हमें पीने के लिए पानी की ज़रूरत पड़ती है। सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ क्या होती है कि हम लोग पानी पीते हैं, है ना, पीने के लिए भी हमें पानी की ज़रूरत ही पड़ती है। Okay, now sources of water. देखिए सोर्स क्या होते हैं वाटर के, हम लोग को वाटर कहाँ कहाँ से मिलता है। We get water from many sources. In the hills we get water from streams. हम लोग को जो वाटर मिलता है वो बहुत से सोर्सेज से मिलता है। इन द हिल्स, जैसे पहाड़ियों पे क्या होता है, हमें स्ट्रीम से मतलब झरने से पानी मिलता है, झरने से हम लोग को पानी मिलता है। On the plains we get water from rivers, wells and lakes. और जहाँ पर हम लोग समतल जगह पे रहते हैं, मतलब प्लेन जगह पे जहाँ पे हम लोग रहते हैं, हम लोग जहाँ पर रहते हैं दैट इज़ प्लेन एरिया, है ना, वहाँ पर पानी कहाँ से मिलता है, या तो रिवर से मिलता है या फिर वेल से मिलता है, मतलब नदियों से या कुओं से या फिर लेक से, है ना, हम लोग को पानी यहाँ से मिलता है। और कहीं भी इंसान प्लेन में रहे या माउंटेन्स में रहे तो पानी कहाँ से मिलता है, मेन सोर्स जो होता है वो हमारा पानी का जो मेन सोर्स होता है वो होता है हमारा रेन। हमें पानी कहाँ से मिलता है, बरसात जब होती है तब पानी हम लोग को प्रोवाइड होता है, वहाँ से हम लोग को पानी मिलता है। There are some figures. First is stream, stream से पानी मिलता है। सेकंड इज रिवर से पानी मिलता है। थर्ड इज वेल से पानी मिलता है और फोर्थ इज लेक, यहाँ से हमें पानी मिलता है। तो ये बहुत से सोर्सेज होते हैं जहाँ से हम लोग को पानी प्रोवाइड होता है, पानी हम लोग को मिलता है। Okay, today it has finished and today's your work is open your video and read the chapter.